ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ मेरे यूट्यूब चैनल ਤੁਹਾਡਾ स्वागत है। जैसे कि सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, आजकल हरी सब्जियाँ भी सारी आ गई हैं तो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेथी मलाई मटर की सब्जी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और थोड़ी डिफरेंट सब्जी बन जाती है। जैसे हम आलू मेथी तो बनाते ही हैं तो ये थोड़ी डिफरेंट सब्जी बन जाती है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँच सके। और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मेथी मलाई मटर। चलिए शुरू करते हैं। मैंने ना आधा किलो मेथी ली थी। आधा किलो मेथी में से मैंने डंडियाँ अलग करके पत्ते अलग कर लिए हैं और इनको मैंने ना बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और अब मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। इसको फ्राई करेंगे। गैस मैंने ऑन कर दिया। इसमें मैं सिर्फ एक टेबल स्पून ऑयल डालूँगी और मैं इसमें अब मेथी ऐड कर दूँगी, क्योंकि मैंने मेथी ना अभी वॉश करी है, वो गीली गीली है। क्योंकि मेथी फ्राई होने के बाद बिल्कुल सिकुड़ सी जाती है, थोड़ी सी ही रह जाती है, तो आधा किलो मेथी इसलिए मैंने ली है। इसमें मैं आधा टेबल स्पून नमक डाल दूँगी और इसको कवर करके दो मिनट के लिए रखूँगी। मेथी फ्राई हो रही है, मैं मटरों को बॉईल कर लूँगी। मैंने आधा किलो मटर ले लिए हैं। इनको मैं पानी में इतना पानी ऐड करना है कि पूरे उसमें सोक हो जाए और थोड़ा सा उसका लेवल ऊपर ही आ जाए। हम इसको थोड़ा सा नमक डालकर, आधे टेबल स्पून से भी कम नमक डाला है मैंने। आप अपने मटरों के अकॉर्डिंग भी, आप कितने बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग भी आप नमक एडजस्ट कर सकते हो। इसको मैं पाँच मिनट बॉईल करूँगी, उसके बाद ये बॉईल हो जाएँगे। मेरे ये हरे मटर है, मैंने फ्रोजन मटर नहीं लिया है। दो मिनट हो गए हैं मेरे को मेथी को फ्राई करते हुए। अब मैं इसको चेक कर रही हूँ। ये देखो कितनी मेथी होती है, एकदम सिकुड़ के ना थोड़ी सी रह जाती है। अब मैं इसका ना फ्लेम बंद कर रही हूँ, मेथी को ना बाहर निकाल लेंगे। अब हम तड़के की तैयारी करेंगे। मैंने तीन मीडियम साइज के प्याज, तीन टमाटर और आठ एक लहसुन की तुरियां ले ली हैं। इनको मैं रफली चॉप करूंगी। इसको हमें कोई बारीक बारीक काटना नहीं है, क्योंकि मेरे को इसको ग्राइंड कर देना है। मैंने प्याज और टमाटर रफली चॉप कर लिए हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। मैं एक टेबलस्पून के करीब ऑयल डालूंगी। सबसे पहले मैं इसमें एक टेबलस्पून के अराउंड जीरा डाल दूंगी, दो सूखी लाल मिर्ची और एक मोटी इलायची की सीड्स डालूंगी, छिलका नहीं डालेंगे।
इसी के साथ जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाता है, इसमें मैं जो मैंने प्याज, टमाटर और लहसुन है वो भी इसी में ऐड कर दूँगी। इसी के साथ मैं छह सात काजू भी डाल दूँगी। अब हम इनको दो तीन मिनट फ्राई करेंगे जब तक हमारे टमाटर प्याज जो है सॉफ्ट ना हो जाए। तीन एक मिनट हो गए हैं मेरे को इनको फ्राई करते हुए। अब हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं और प्याज भी। अब मैं फ्लेम बंद कर रही हूँ, इसको मैं ना बाहर निकाल लूँगी क्योंकि इसको हमें ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद हमें इसे ना ग्राइंड करना है, इसलिए हमारा सारा मटेरियल ठंडा हो गया, इसको मैं जार में शिफ्ट कर दूँगी। मटेरियल जार में शिफ्ट कर दिया। अब मैं इसमें आधा एक गिलास पानी डाल दूँगी और अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। मैं उसी कढ़ाई में सबसे पहले ऑयल डालूँगी। ऑयल एक कड़छी के करीब मैंने डाल लिया है। अब हम इसमें सूखे मसाले सबसे पहले ऐड करेंगे। मसाले नमक, क्योंकि मेथी में भी थोड़ा सा डाला था, मटर बॉईल करते हुए भी, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही नमक डालना। जैसे हमने प्याज टमाटरों का तो डाला नहीं था, मैंने एक टेबलस्पून नमक ऐड कर दिया है। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कितना तीखा खाते हो, जैसे मैंने एक टेबलस्पून डाल लिया है। डेढ़ टेबलस्पून मैं सूखा धनिया डाल रही हूँ और बहुत वन फोर्थ टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालूँगी और आधा टेबलस्पून गरम मसाला। अब हम इनको ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो मैंने मटेरियल बीट किया वो मैं सारा इसी में ऐड कर दूँगी। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर वो भी इसी में डाल देंगे। इस तरह मैंने पानी भी डाल दिया। इसको हम थोड़ी देर अब भून लेंगे मसाले को। अब हमारा मसाला जो है वो भुनना थोड़ा थोड़ा शुरू हो रहा है। अब हम इसी कंडीशन में ही जो मैंने मेथी फ्राई करी थी, इसको हमने मसाले को ना पूरा नहीं भूनना है। इसी में मैं सारी मेथी ऐड कर दूँगी।
ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार इसको ना बनाना ज़रूर। आजकल मेथी भी बहुत आई हुई है, मटर भी खूब आए हुए हैं, सीजनल सब्ज़ी है। और इसी के साथ मैंने मटरों को जो बॉईल किया था वो भी मैं इसी में ही ऐड कर दूँगी। ये सब्ज़ी ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, जल्दी ही बन जाती है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। आधा एक बाउल मैंने पानी डाल लिया, इसमें वो भी इसी में ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करके इसको मैं दो तीन मिनट के लिए कवर करके रखूँगी ताकि जो मसाले हैं और मेथी सारा एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। पाँच मिनट हो गए हैं, मैंने इसको कवर करके रखा हुआ था। मैंने इसको मीडियम लो फ्लेम पे ही कवर करके रखा हुआ था। अब मैं इसमें ताज़े दूध की मलाई, आप बाज़ार से लेके क्रीम भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं ताज़े दूध की मलाई और थोड़ा सा दूध भी इसी में ही डाल दूँगी, क्योंकि ये शाही सब्ज़ी है एक तरह से, है तो मेथी मटर, लेकिन इसका नाम ही जब मेथी मलाई मटर शाही सब्ज़ी है तो मलाई तो डलेगी ना, फिर मलाई डलेगी तभी टेस्ट अच्छा आएगा। अब उसी कटोरी में मैं थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दूँगी इसी के साथ, इस तरह। अब मैंने मलाई डाल दिया। अब मैं इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पे रखूँगी। पाँच मिनट हो गए हैं मेरे को इसको मीडियम लो फ्लेम पे रखे हुए। हम्म ये देखो कितनी अच्छी शक्ल आई है। अब मैं फ्लेम बंद कर रही हूँ क्योंकि ये हमारी बिल्कुल तैयार है, क्योंकि मटर हमारे पहले से ही पके हुए थे, मेथी भी हमने फ्राई कर ली थी, तो ये बिल्कुल तैयार है। फ्लेम बंद कर दिया मैंने। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और इसको एक बार घर पर भी ज़रूर ट्राई करें।